नमस्कार मित्रों, मैं prashantsrivastava आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sri Prashant Astrology में। मित्रों, आज का हम लोगों का जो विषय है वो है प्रत्येक राशि का सन 2021 का राशिफल। 2021 में प्रत्येक राशि वालों के साथ क्या-क्या होगा। यहाँ पे मित्रों आपको एक बात ये बता देना विशेष रूप से जरूरी है कि सभी व्यक्ति जिनकी एक राशि है उनके साथ या एक लग्न भी है तो उनके साथ ये जो फल है वो एक नहीं होगा, चाहे वो हम बता रहे हैं या कोई भी ज्योतिष बता रहा है। उसका कारण ये होता है कि ग्रहों की आपकी कुंडली में स्थिति, आपकी महादशा, अंतर्दशा, आपके ग्रहों के अंश, आपके ग्रहों के पोजीशन, एक दूसरे को देखना, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वह ज्योतिष में मायने रखती हैं। बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो जिम्मेदार होती हैं फल के लिए। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा राशि के अनुसार फल या लग्न के अनुसार फल हम बहुत कम बताते हैं, लेकिन आप लोगों की अब बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं भी रहती हैं और <laughs> आप लोगों ने बहुत फ़ोन कर कर के और अलग-अलग माध्यमों से कहा है भाई सबने बता दिया है कि क्या होगा साल भर, आपने नहीं बताया, तो इसलिए आपको ये बात बताया जा रहा है। अब आइए मित्रों, हम लोग बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की, कि कर्क राशि वालों के लिए यह जो रहेगा 2021 का समय कैसा रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए फिर वही समस्या आ जाएगी जो उनकी जो बेसिक समस्या होती है। कर्क राशि वालों की समस्या ये आएगी 2021 में, क्या 20 में ही आ गई है, 21 में खास करके थोड़ी सी रहेगी और भी, कि उनका जो पत्नी पक्ष है, बात समझिएगा, उनका जो पत्नी पक्ष रहेगा या जो उनका पार्टनर रहेगा, जो उनका फ्रेंड रहेगा, समस्या जो आएगी उसकी तरफ से आएगी, उसकी वजह से आएगी। लेकिन चूंकि ये लोग बहुत ओबीडियंट होते हैं पत्नी के, पार्टनर के और आ, क्या कहते हैं जो इनके फ्रेंड वगैरह, फ्रेंड का मतलब जो विशेष साथी होते हैं, तो उन लोगों के बड़े आ, आ, कहते हैं ओबीडियंट होते हैं, तो इसलिए उन लोगों को ये, ये ब्लेम भी नहीं करेंगे कि नहीं हमारी तुम्हारी वजह से दिक्कत है या जो भी है। हाँ, ये है कि जो इनके साथी रहेंगे, पार्टनर रहेंगे, वो लोग इस समय मदद करेंगे। यहाँ पे एक और भी वो होगी कि इनका जो पिछले आप कह सकते हैं छः महीने से चल रहा है, आगे भी चलता रहेगा कि माँ का स्वास्थ्य को लेकर दिक्कत चलती रहेगी, माँ से विवाद छोटे मोटे या पत्नी की वजह से माँ से विवाद, ये सारी जो चीज़ें हैं इन लोगों की चलती रहेंगी। इसकी वजह से ये भी हो सकता है कि कामकाज में भी इन लोगों को दिक्कत आ जाएगी कर्क राशि वालों को। तो इसलिए कर्क राशि वालों को विशेष रूप से यहाँ पे एक काम ये करना चाहिए कि बहुत ज़्यादा पत्नी भक्त या पति भक्त होने से बजाय थोड़ा सा चीज़ों को मैनेज करके चलना चाहिए। और आपका जो पार्टनर है, किस प्रकार की क्या गतिविधियां उनकी चल रही हैं, क्या किस तरह से मैनेज हो रहा है सम, आपका अगर आप व्यवसाय में पार्टनर है या आपका कोई मित्र है, बहुत करीबी मित्र है, तो उस चीज़ को थोड़ा आपको ऑब्जर्व करना चाहिए। एकदम से आपको उसको खुली छूट नहीं देनी चाहिए। ठीक, हो सकता है कि उसके कुछ डिसीजंस जो हों वो गलत हों, कल को आपके लिए समस्या पैदा कर दें। तो और इस वो आपको भी मानसिक समस्या दे रहे हैं, वर्तमान में भी दे रहे हैं, 21 में भी देंगे। हाँ, इसमें एक चीज होगी कि जो शुरुआत का छः महीना रहेगा उसमें ये जो समस्याएं होंगी आपकी थोड़ा सा कम होंगी, लेकिन जब छः महीने गुजर जाएगा उसके बाद जो समस्याएं होंगी वो समस्याएं आपको फिर ये जो होगी ज़्यादा होने लगेगी, खास करके माँ से, खास करके ये जो आपको बता रहे हैं आपके व्यवसाय से संबंधित। हो सकता है कि आप व्यवसाय में आपके कुछ जो है ऊपर नीचे, वैसे तो आपका चल रहा है ऊपर नीचे काफ़ी दिन से चल रहा है, लेकिन जब से शनि का चेंज हुआ है, लेकिन उसके बाद भी आपको जो लोग शादी नहीं जिनकी हुई है वो लोग शादी के लिए परेशान रहेंगे इस दौरान कि नहीं कुछ भी हो जाए हमारी शादी हो जाए। जबकि कर्क राशि वाला अगर कोई व्यक्ति है, कर्क लग्न का कोई व्यक्ति है, उसकी राशि या लग्न अगर मजबूत है तो फिलहाल के लिए अभी उसको शादी के बारे में विचार नहीं करना चाहिए, कम से कम छः महीने। उसको शादी के बारे में जो विचार करना चाहिए वो अगस्त सितंबर के बाद ही करना चाहिए। सितंबर के बाद अगर वो करेगा शादी के बारे में विचार तो ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन कर्क राशि वाले जिन लोगों की शादी नहीं हुई है या जो शादी के लायक हो गए हैं, वो लोग शादी के लिए पिछले कुछ समय से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आगे भी बहुत ज़्यादा परेशान रहेंगे। उनको लगेगा कि नहीं बस अब शादी कर लो, नहीं तो <laughs> ट्रेन छूट रही है। तो इस चीज़ से आपको बचना चाहिए। अभी फ़िलहाल के लिए आवेल मुझे मार मत करिए। कर्क राशि अगर आपकी मजबूत है, लग्न मजबूत है, तो आप अभी अगस्त के बाद शादी ब्याह का कार्यक्रम जो भी आपका है उसको प्रयास करिए, तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी और वह जो विवाह होगा, वह जो शादी होगी, आपको कष्ट भी नहीं देगी।
तो इसलिए अभी आपको इस चीज़ से बचना चाहिए। दूसरी बात, व्यवसाय में आपके बड़ा बार बार आप चेंज कर रहे हैं, बार बार समस्याएं आ रही, बार बार अवरोध आ रहे हैं, बार बार दिक्कतें आ रही, लेकिन किसी न किसी तरीके से आप उनसे निकल जा रहे हैं, किसी न किसी तरीके से दिक्कत जो है आपकी वो कम हो जा रही है। लेकिन अभी जो आने वाला समय है अगस्त के बाद, सितंबर के बाद, उसमें फिर आपकी जो जो दिक्कत है वो बढ़ेगी, तब आपको एक कोई डिसीजन लेना पड़ेगा। तो हो सकता है कि आप अपना बिजनेस और व्यवसाय में कोई चेंज लाइए, हो सकता है किसी भी प्रकार का आपका ट्रांसफ़र हो, चेंज हो, कहीं आप एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए जाइए, कोई आप एक व्यवसाय से दूसरे व्यवसाय में जाइए, कुछ भी इस तरह की चेंज जो है आपके अगस्त के बाद होने वाले हैं। तो उस चेंज को हो जाने दीजिए, उसके बाद आप शादी ब्याह वाला जो भी कार्यक्रम है आप करिए, तो आपको अच्छा रहेगा। मित्रों, कर्क राशि वालों के लिए यह जो समय है वह मानसिक रूप से निश्चित रूप से जो है पीड़ादायक है, समस्याकारक है, खास करके पत्नी और माता जी के फ्रंट पे तो उनको काफ़ी दिक्कतें आने वाली हैं, मतलब दिक्कतें हैं उनको, रहेंगी भी। लेकिन इसके साथ साथ जो लोग पढ़ाई में हैं उनका काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी मन लगेगा। जो लोग रिसर्च कर रहे हैं उनके लिए ये पीरियड बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार के मीडिया से संबंधित व्यवसाय में या मीडिया से संबंधित काम में लगे हुए हैं उनके लिए भी यह पीरियड बड़ा अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ जो लोग कलात्मक कोई काम कर रहे हैं, कला से संबंधित किसी भी चीज़ में जुड़े हुए हैं, निश्चित रूप से उन लोगों के लिए यह जो समय रहेगा अच्छा रहेगा और काफ़ी अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ मित्रों, कर्क राशि वाले जो भी व्यक्ति, कर्क राशि का जो भी व्यक्ति किसी भी प्रकार से नेतागिरी में या राजनीति में जुड़ा हुआ है, उसके लिए भी यह जो समय होगा काफ़ी अच्छा होगा। तो इन लोगों के लिए यह जो समय है अच्छा रहेगा। तो आपको भी <laughs> ये आपको भी अगर आप इन सब चीज़ों में नहीं हैं, आप सामान्य व्यक्ति हैं, सामान्य काम कर रहे हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि आपको इस समय राजनीति में फ़ायदा हो सकता है। तो जहाँ बैठे हो, जहाँ भी हो, वहाँ राजनीति करने लगिए, ठीक, समय के अनुकूल चलना चाहिए। <laughs> तो अब आप राजनीति में आपको आप कलात्मक चीज़ों में जुड़ जाइए, आपको बहुत सुख मिलेगा, बहुत आराम मिलेगा, हो सकता है आपको पैसा भी उससे मिलने लगे। तीसरी चीज़, आर्थिक लाभ भी आपको उसमें जो है होने का पूरा पूरा चांस है। इसी के साथ साथ मित्रों, आपको एक और चीज़ छोटी सी बता दे रहे हैं कि जो भी व्यक्ति कर्क राशि वाले इस दौरान अगर आ, किसी भी प्रकार से समस्या में है, आर्थिक रूप से दिक्कत में है, कोई तकलीफ में है, तो उनके लिए एक बहुत आ, अच्छी चीज़ जो है वह यह रहेगी कि वह यह देखें कि उनको क्या कहीं सरकार से कोई सहयोग मिल सकता है। मित्रों, निश्चित रूप से जानिए, सरकार से आपको आर्थिक सहयोग कहीं ना कहीं से व्यवस्था अगर आप करेंगे तो मिल जाएगा, तो वहाँ से आप आर्थिक सहयोग ले लीजिए। सरकारी लाभ, धन लाभ आपको इस पूरे साल होने का योग है। तो मित्रों, कर्क राशि वालों के लिए जो कुल मिला के यह साल जो है मिक्स रहेगा, लेकिन ये आप जान लीजिए अगर वो थोड़ा सिस्टमेटिकली चलेंगे तो कर्क राशि वालों को यह साल भी जो है बाकी लोगों की तरफ समय के हिसाब से अनुरूप अगर चलेंगे तो लाभ दे के जाएगा। बस एक काम इस साल नहीं आपको करना है कि आपको किसी भी प्रकार से अंधभक्त नहीं होना है। अंधभक्त वो वाला नहीं, अंधभक्त पत्नी का नहीं होना है, अंधभक्त मित्रों का नहीं होना, अंधभक्त माता का भी नहीं होना इस पूरे साल। तब वहाँ पे आपका मामला गड़बड़ हो जाएगा। आप चीज़ों को कैलकुलेट करके चलिए कि हाँ किस चीज़ में हमको क्या कहाँ से मिल सकता है। और ऐसा नहीं है कि माता की तरफ से भी, माँ की तरफ से भी आपको सहयोग मिलेगा, पत्नी की तरफ से भी सहयोग मिल सकता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन और आ, पार्टनर की तरफ से भी सहयोग मिल सकता है, मित्रों से भी सहयोग मिल सकता है, ठीक है। लेकिन अंधभक्ति जो है इस पीरियड में जो कि कर्क राशि वाले करते हैं, पत्नी और माता में हमेशा उनके वो रहती है, दिक्कत रहती है, तो इस पीरियड में आप इस चीज़ से बचिए, थोड़ा अपने आप बैलेंस बना लीजिए। यह साल देखिए आपको बहुत अच्छा आ, आ, आपके लिए करके जाएगा। इस राशि वालों के इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। पुनः किसी नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।